सामान्य भविष्य काल, जिसे हम Future Indefinite Tense कहते हैं, कैसे पहचान सकते हैं हम किसी वाक्य को? जिस वाक्य के अंत में गा, गी या गे आए, तो काफी सारे वाक्य ऐसे हो सकते हैं। तो इसकी और भी कुछ पहचान है। ऐसी भविष्य की घटनाएं जो सामान्य रूप से घटित होंगी ही होंगी, जब आप उनकी बात करेंगे तो आप ये सोच सकते हैं कि आप सामान्य भविष्य काल में बात कर रहे हैं और उसको अंग्रेजी में बोलने के लिए आप जो नियम मैं बताऊंगी उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप किसी आदत व्यक्त करने के लिए कोई वाक्य बोलना चाहते हैं तो भी आप उसे सामान्य भविष्य काल में बोल रहे होंगे। जब आप किसी क्रिया की अपेक्षा कर्ता की विशेषता पर ज्यादा जोर देते हैं, कोई ऐसा वाक्य बोलते हैं जहां पर कार्य करने वाले पर ज्यादा जोर है, तो भी आप इसी काल का इस्तेमाल करते हैं। देखिए यहाँ पर इसका नियम है, जब आप किसी फर्स्ट पर्सन या बोलने वाले व्यक्ति के लिए वाक्य बोलते हैं जहाँ पे आप मैं या हम का इस्तेमाल करते हैं, तो आप शैल लगाएंगे और साथ में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म इस्तेमाल होगी। और ये नियम है जब आप किसी दूसरे या तीसरे व्यक्ति के लिए बात करते हैं जहाँ पे आप तू, तुम, वह, वो, वे या फिर किसी के नाम का इस्तेमाल करते हैं, तो आप विल लगाएंगे और उसके साथ में वर्ब की फर्स्ट या बेस फॉर्म लगाएंगे। आप वर्ब्स की या क्रियाओं की जो फॉर्म्स हैं और वो कैसे उनको इंग्लिश में क्या कहते हैं और उनकी अलग-अलग फॉर्म्स क्या होती हैं, उसके लिए हमारे लेसन्स हैं, वो देख सकते हैं। ये देखिए एक एग्जाम्पल है, मैं मिठाई खाऊंगा, तो ये आपका निश्चित कार्य है जो भविष्य में आप करेंगे, तो ये सामान्य भविष्य काल का वाक्य है, मैं मिठाई खाऊंगा। इंग्लिश में आई शैल ईट स्वीट्स। तो यहाँ पे मैंने आपको जैसे नियम बताया था, सबसे पहले तो मैं के स्थान पर आई लगा दिया आपने। उसके बाद जब आप फर्स्ट पर्सन या बोलने वाले व्यक्ति का वाक्य बनाएंगे तो आप शैल लगाएंगे, आई शैल, और उसके साथ में आएगी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। अब देखिए यहाँ पे जो क्रिया है वो है खाना। खाना को इंग्लिश में बेस फॉर्म में ईट कहते हैं, तो यहाँ पे मैंने ईट लिखा हुआ है। I shall eat sweets. Sweets क्या है? मिठाई। एक और एग्जाम्पल देखिए, हम मिठाई खाएंगे, वी शैल ईट स्वीट्स। तो यहाँ पे सिर्फ फर्क है, आई के स्थान पर वी लगा दिया है। अब ये एग्जाम्पल है तुम मिठाई खाओगे, ये वाक्य है दूसरे व्यक्ति का, तुम का इस्तेमाल हुआ है। तुम की जगह में यू लिख देते हैं इंग्लिश में और उसके साथ में विल आएगा, जैसे मैंने आपको नियम में बताया है, यू विल ईट स्वीट्स. ये एग्जाम्पल है तीसरे व्यक्ति एक वचन का, वह मिठाई खाएगा, वह के स्थान पर आएगा ही और यहाँ पे विल लगाएंगे ही के साथ, ही विल ईट स्वीट्स. वो मिठाई खाएगी, ही की जगह she, she will eat sweets. और जब वाक्य है लड़कियां मिठाई खाएंगी, तो ये है तीसरे व्यक्ति बहुवचन, लड़कियां की जगह आ जाएगा गर्ल्स विल ईट स्वीट्स, बाकी का वाक्य वही रहेगा। वे मिठाई खाएंगे, वे को इंग्लिश में कहते हैं they will eat sweets. Sita मिठाई खाएगी, जब आप वाक्य बना रहे हैं किसी व्यक्ति के लिए, व्यक्तिवाचक संज्ञा आई है यहाँ पे, प्रॉपर नाउन जिसे हम कहते हैं। सीता मिठाई खाएगी, सीता विल ईट स्वीट्स। अब ये देखिए कि आप विल और शैल का भी जो मैंने आपको नियम बताया, फर्स्ट पर्सन की बात है तो शैल आएगा, सेकंड या थर्ड पर्सन की बात है तो विल आएगा। अब ये नियम है कि जब ये नियम को हम बदल देते हैं, ऑपोजिट हो जाता है इसका, वो क्या है, जब आप कोई कमिटमेंट कर रहे हैं, कमिटमेंट मीन्स वादा, किसी को चेतावनी दे रहे हैं या किसी चीज पर आप ज्यादा जोर डाल रहे हैं वाक्य में, तब आप एक व्यक्ति के लिए विल और दूसरे व्यक्ति या तीसरे व्यक्ति के लिए शैल का इस्तेमाल करेंगे। विल इस्तेमाल होगा आई और वी के साथ और शैल इस्तेमाल होगा जब आप वाक्य बोलेंगे यू, ही, शी, दे या किसी भी और अन्य तीसरे व्यक्ति के लिए। लेकिन आजकल विल का प्रयोग ज्यादा होता है शैल से। शैल जो शब्द है वो बहुत कम प्रयोग किया जाता है, आप ज्यादातर विल का ही इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए एग्जाम्पल है जहाँ पे विल और शैल का इस्तेमाल रिवर्स हो गया है। मैं स्कूल नहीं जाऊंगा, ये वाक्य है जिसमें आप एक देख सकते हैं एक इंसान एम्फसाइज कर रहा है, एक जोर डाल रहा है कि वो ये कार्य नहीं करेगा। I will not go to school, हम स्कूल नहीं जाएंगे। We will not go to school. तो ये बोलने वाले व्यक्ति के वाक्य हैं, पहले व्यक्ति के वाक्य हैं, फर्स्ट पर्सन जिसे हम कहते हैं, और यहाँ पे विल लगाया है क्योंकि ये एक दिखाने के लिए है कि ये दृढ़ है निश्चय इनका कि ये ये कार्य करेंगे, तो यहाँ पे हम विल इस्तेमाल करेंगे। तुम स्कूल नहीं जाओगे, you shall not go to school. तो देखिए यहाँ पे दूसरे व्यक्ति के वाक्य में भी हम शैल लगा सकते हैं जब हम उसे कोई आज्ञा दे रहे हैं, ऑर्डर दे रहे हैं। वो स्कूल नहीं जाएगी, she shall not go to school, ये भी वैसा ही वाक्य है। वो स्कूल नहीं जाएगा, he shall not go to school. और ये वाक्य है जब आप एक से ज्यादा लोगों की बात करें, वे स्कूल नहीं जाएंगे, they shall not go to school. जब आप नेगेटिव वाक्य बनाएंगे तो विल और शैल के साथ में नॉट आ जाएगा और फिर आएगी वर्ब की बेस फॉर्म। और जब आपका वाक्य है कोई प्रश्न का तो भी विल और शैल के साथ सब्जेक्ट लगाने के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ जाएगी। वाक्य शुरू ही होगा विल या फिर शैल के साथ। जब आप कोई नेगेटिव क्वेश्चन बनाएंगे तो भी आप विल और शैल से ही वाक्य शुरू करेंगे, उसके बाद आएगा सब्जेक्ट और फिर नॉट ऐड कर देंगे। नेगेटिव प्रश्न में नॉट भी आएगा। एग्जाम्पल देखिए, मैं घर का काम करूंगी, I shall do the household chores. घर का काम हाउस होल्ड कोर्स कहा जाता है। I shall do the household chores. अब यहाँ पे डू क्या है? डू मीन्स करना, और डू क्या है? बेस फॉर्म है वर्ब की, तो हमने डू लिखा है। अब इसको जब नेगेटिव वाक्य बनाएंगे, मैं घर का काम नहीं करूंगी, I shall not do the household chores. तो यहाँ पे मैंने शैल के बाद नॉट भी लगा दिया है, जैसा कि आपको मैंने नियम में बताया है। अब देखिए, जब हम प्रश्न पूछते हैं क्या मैं घर का काम करूंगी, तो वाक्य शुरू होगा शैल से, shall I do the household chores. अब जब हम इस वाक्य को नेगेटिव बना देंगे, क्या मैं घर का काम नहीं करूंगी, तो नॉट भी लगा देंगे, shall I not do the household chores. अब ये देखिए Examples हैं जहां पे हम यूज होता है किसी वाक्य में। हम कॉलेज जाएंगे, we shall go to college. जो मैंने आपको नियम बताया था, पहले व्यक्ति के साथ शैल लगाएंगे, तो यहाँ पे हम के स्थान पर वी, उसके बाद शैल गो। अब गो क्या है फ्रेंड्स? जाएंगे, जाना को कहते हैं गो। ये है वर्ब की बेस फॉर्म, फर्स्ट फॉर्म, इसलिए हमने गो लिखा है। We shall go to college. जब नेगेटिव हो जाएगा सेंटेंस तो नॉट भी आ जाएगा, we shall not go to college. मैं आपको यही राय दूंगी, यही मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि आप इन ऐसे वाक्य बनाइए, बोलिए वाक्यों को, सोचिए वाक्यों के बारे में, तभी आप इन नियमों को सीख पाएंगे। जब आप प्रश्न पूछेंगे तो वाक्य शैल से शुरू होगा, shall we go to college. और जब आप इसी वाक्य को नेगेटिव कर देंगे तो आप इसमें नॉट भी लगा देंगे, shall we not go to college. ध्यान से देखिए कि नॉट कहाँ पे लगाया जाएगा। अब ये जब आप किसी सेकंड पर्सन की बात करेंगे तो वाक्य है तुम मुझे अंग्रेजी सिखाओगे। वाक्य की में तुम के स्थान पर आएगा यू। यू के साथ विल लगाते हैं, you will teach me English. सिखाओगे, सिखाओगे को कहेंगे टीच। ये है बेस फॉर्म, फर्स्ट फॉर्म है टीच। तो वाक्य बन गया you will teach me English. जब इसको नेगेटिव बना देंगे तो नॉट भी लगाएंगे, you will not teach me English. और जब आप प्रश्न पूछेंगे क्या तुम मुझे अंग्रेजी सिखाओगे? तो वाक्य शुरू होगा विल से, will you teach me English. इसी वाक्य को नेगेटिव बनाने के लिए नॉट भी लगा देंगे, will you not teach me English. तो ध्यान से देखिए, नॉट आता है सब्जेक्ट के बाद, यहाँ पे यू है सब्जेक्ट, उसके बाद आया not. Will you not teach me English. अब ये एग्जाम्पल है जब आप किसी थर्ड पर्सन प्लूरल, जैसा कि आप वे लिखते हैं या फिर कोई जातिवाचक संज्ञा का इस्तेमाल करते हैं, तो वाक्य है वे हमारी सोसाइटी में प्रवेश करेंगे। वे की जगह दे और दे के साथ लगाते हैं will, they will. अब देखिए प्रवेश करना, क्रिया है प्रवेश करना, इसे इंग्लिश में कहते हैं enter, base form enter. They will enter. हमारी सोसाइटी, इंग्लिश में our society, they will enter our society. इसी वाक्य को जब नेगेटिव बना देंगे, वे हमारी सोसाइटी में प्रवेश नहीं करेंगे, दे विल नॉट, यहाँ पे विल के बाद नॉट लगा देंगे। इस ऐसे ही अब अगर आप इसे प्रश्न में बदल देंगे, क्या वे हमारी सोसाइटी में प्रवेश करेंगे, वाक्य शुरू होगा विल से, will they enter our society. और अगर इसे आपने नेगेटिव सेंटेंस बनाना है, will they not enter our society. देखिए यहां पर भी सब्जेक्ट के बाद नॉट आएगा। अब ये एक और एग्जाम्पल है, बरसात फिर आएगी। बरसात क्या है? बारिश, रेन। इंग्लिश में रेन विल कम अगेन, फिर आएगी, फिर को कहते हैं अगेन और आएगी को कहते हैं कम, बेस फॉर्म है come. Rain will come again. Negative वाक्य है तो नॉट भी आ जाएगा, rain will not come again. और जब आप कोई प्रश्न बनाएंगे, क्या बरसात फिर आएगी, तो वाक्य शुरू होगा विल से, विल रेन कम अगेन। और नेगेटिव वाक्य होगा तो will rain not come again. अब ये कुछ एग्जाम्पल हैं जब आप तीसरे व्यक्ति की बात करेंगे और वो एक है, या फिर आप कोई व्यक्तिवाचक संज्ञा प्रॉपर नाउन का वाक्य बनाएंगे, वह दोबारा लंदन जाएगा, he will go to London again. Negative वाक्य है तो he will not go to London again. और जब आप कोई प्रश्न पूछेंगे, will he go to London again, वाक्य शुरू होगा विल से। और जब इसे नेगेटिव कर देंगे तो नॉट भी लगा देंगे, will he not go to London again. अब ये देखिए, ये एग्जाम्पल है व्यक्तिवाचक संज्ञा का। आरिव अपनी क्लास में प्रथम आएगा।
आरिफ किसी का नाम है तो इसे ऐसे ही लिख देंगे आरिफ। उसके बाद आएगा विल, आरिफ विल। अब प्रथम आना, इसे इंग्लिश में कहेंगे stand first. Arif will stand first in his class, अपनी क्लास में, इन हिज क्लास। अब इसी को जब हम नेगेटिव वाक्य में बदल देंगे, Arif will not stand first in his class. और जब इसे प्रश्न बना देंगे, क्या आरिफ अपनी क्लास में प्रथम आएगा, तो वाक्य शुरू होगा विल से, will Arif stand first in his class. और जब हम इसे नेगेटिव बना देंगे तो हम नॉट भी लगाएंगे, will Arif not stand first in his class. Friends, मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप ऐसे वाक्य बनाइए और उन्हें बोलिए, तभी आप इसे अच्छे से सीख सकते हैं। अब ये कुछ वाक्य हैं अभ्यास के लिए। क्या हम इंग्लिश का अखबार पढ़ेंगे? शैल वी। अब देखिए शैल लगाया है क्योंकि ये हम अपनी बात कर रहे हैं, पहले व्यक्ति का वाक्य है। Shall we read English newspaper. पढ़ना को कहते हैं इंग्लिश में रीड, बेस फॉर्म में। वह झूठ नहीं बोलेगा, he will not tell a lie. बच्चे खाएंगे और मौज करेंगे, children will eat and enjoy. खाना को कहते हैं ईट और मौज करना को कहते हैं एंजॉय। आप अगर ये और भी जानना चाहते हैं कि अलग-अलग क्रियाओं को इंग्लिश में क्या कहते हैं और उनके अलग-अलग रूप क्या होते हैं, तो इस लेसन के अंत में जो लिंक दिया हुआ है आप उस पर वो लेसन भी देख सकते हैं। अब देखिए ये वाक्य है, हम आगरा जाएंगे, we shall go to Agra. एक और वाक्य है, वह सिर्फ राहुल के साथ खेलेगा। सोचिए इसका इंग्लिश में आप कैसे बोलेंगे, और देखिए इसका जवाब है, he will play only with Rahul. Thank you हमारा ये लेसन देखने के लिए, और ये लिंक्स हैं और भी हमारे लेसन्स के, और english academy को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।